हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए बच्चों के हिसाब से नाश्ते की रेसिपी लेके आई हूँ, क्योंकि शाम के टाइम में इवनिंग snacks में समझ में नहीं आता है कि क्या बनाया जाए जो बच्चे शौक से खाएं और पसंद भी करें, और या फिर लंच बॉक्स में क्या दिया जाए और साथ में हेल्दी भी होना चाहिए। तो फिर बहुत ही टेस्टी लगता है इस रेसिपी को, एक बार आप ज़रूर ट्राई करें। तो फिर देर किस बात की, चलिए बनाते हैं। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले क्या करेंगे, मसाला बनाएंगे। उसके लिए थोड़ा सा तेल डालेंगे। तेल में आधा चम्मच जीरा डाल देंगे और जीरा को क्रैकल होने के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ देना है। तो अब ये जीरा क्रैकल हो गया है, तो अब इसमें क्या करेंगे, एक कटा हुआ प्याज डाल देंगे, थोड़ा सा कटा हुआ गाजर डालेंगे और थोड़ा सा शिमला मिर्च। आप और भी अपने पसंद की सब्ज़ी इसमें डाल सकते हो, लेकिन मैं आज तीन ही सब्ज़ी डाल रही हूँ। बस सब्ज़ी को दो मिनट के लिए भूनेंगे कि इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है। तो दो मिनट हो गया है, सब्ज़ी का कच्चापन ख़त्म हो गया है, एकदम सॉफ्ट भी हो गया है। तो अब इसमें डाल देते हैं नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। साथ में ही डाल देंगे आधा चम्मच ऑरिगेनो। यदि आपके पास ऑरिगेनो नहीं है तो बारीक लहसुन को भी काट के डाल सकते हैं। और एक चम्मच के करीब टोमेटो केचप डालेंगे। ज़्यादा नहीं डालना है, एक ही चम्मच डालना है कि हल्का सा मिठास आ जाए। और साथ में एक चम्मच डालेंगे शेजवान सॉस। यदि आपके पास शेजवान सॉस है तो ठीक है, नहीं है पिज़्ज़ा पास्ता सॉस है तो वो भी डाल सकते हैं। और यदि दोनों में से कुछ भी नहीं है ना तो कोई बात नहीं है, आप सिर्फ लहसुन और अदरक को बारीक बारीक काट के डालें, पीस के ना डालें। तो अब इसमें साथ में एक उबला हुआ आलू डाल देंगे, बाइंडिंग के लिए डाल रहे हैं। आलू की जगह आप पनीर भी डाल सकते हो, आपके पास जो है वो डाल दें। और यदि पनीर नहीं डालना चाहते हो तो आप थोड़ा सा इसमें चीज़ भी डाल सकते हो लास्ट में जब स्टफ्ड करोगे तब। तो बस अच्छी तरह से मिक्स करना है। गैस का फ्लेम ऑफ कर दें या फिर लो कर दें, क्योंकि सॉस डालने से क्या होता है, बहुत चिटचिट चिटचिट करता है, तेल पड़ता है। तो बस मैं तो अभी गैस को ऑफ कर दी हूँ और बस इसी तरह से भून रही हूँ। अब गैस को ऑन कर देते हैं। ऑन करके थोड़ी देर के लिए भून लेंगे कि इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए, सॉस का स्पेशली। तो ये चटपटा सा मसाला बनके रेडी हो गया है। थोड़ा सा मसाला का टेस्ट पिज़्ज़ा की तरह लगता है। तो प्लेट में निकाल लेंगे और ठंडा होने के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे। दूसरी तरफ क्या करना है, चार पीस उबला हुआ आलू लेने हैं। छोटे साइज़ का इसलिए मैं चार पीस ले रही हूँ, यदि बड़े साइज़ का है तो आप दो पीस भी ले सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि कितना आपको लेना है। तो आलू को क्या करना है, कद्दूकस कर लेना है इस तरह से, मैश नहीं करना है। मैश करने से क्या होता है कि लोई बन जाता है, तो मिक्स करने में दिक्कत होता है। और इस तरह से आप यदि आलू को ग्रेट करके लोगे ना तो बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स करते बनता है। तो सारे आलू को हमने ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है। तो अब इसमें क्या डालेंगे, बाइंडिंग के लिए डालेंगे मैदा। तो चार चम्मच मैं मैदा डाल रही हूँ, आप मैदा की जगह चावल आटा भी डाल सकते हो, जो है आपके पास वो डाल दें। तो अब इसमें नमक डालेंगे, नमक डाल के पहले मिक्स कर लेंगे। दो फ़ायदा होता है, यदि आप चावल आटा डालोगे तो क्रिस्पी बनेगा, सॉफ्ट नहीं बनेगा, तेल कम सोखेगा। और यदि मैदा डालोगे तो थोड़ा सा मुलायम बनेगा।
बस, और टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं है, दोनों में एकदम बराबर लगता है। मैं दोनों बना के ट्राई करी हूँ, दोनों बहुत ही टेस्टी लगता है। तो सभी चीज़ अच्छी तरह से मिक्स हो गया है तो अब इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और पानी डाल के डो रेडी कर लेंगे, डो की तरह। आलू रहने के कारण थोड़ा सा चिपचिपापन रहता है इसमें, लेकिन दिक्कत नहीं जाता है, आसानी से हो जाता है। तो देखिए एकदम डो के फॉर्म में आ गया है। तो अब इसमें क्या करेंगे, थोड़ा सा तेल लगा लेंगे, क्योंकि तेल लगाने से हाथ में चिपकेगा नहीं। बस तेल लगा के इस तरह से थोड़ी देर के लिए सेट होने के लिए छोड़ देना है, ज़्यादा नहीं, पाँच मिनट के लिए। तो पाँच मिनट हो गया है, डो पूरी अच्छी तरह से सेट हो गया है। तो अब क्या करेंगे, इसे तीन बड़े साइज़ का लोई बनाएँगे। बड़े बड़े साइज़ का हमने तीन लोई बना लिया है। अब एक लोई लेंगे इस तरह से और हाथ से हल्का सा प्रेस करके चपटा कर देंगे और लंबा टाइप का इस तरह से करेंगे क्योंकि हमें इसे में स्टफिंग फील करना है। बस इस तरह से। और रफली आप इसे पूरे अच्छी तरह से पैक कर दो, ऐसा कुछ नहीं कि डिज़ाइन बनाना है, गोल बनाना है, जैसा आपको, क्योंकि आलू डला हुआ है तो एकदम मुलायम है, सॉफ्ट है। तो बस इस तरह से पूरा पैक कर देना है। पैक करके और हल्का सा हाथ से प्रेस कर देंगे, इस टाइप का लंबे में बना लेंगे। आप चाहें तो गोल बना सकते हो, जैसा पसंद है उस हिसाब से आप कर लो। तो बाकी का भी सेम इसी तरह से बना के रेडी कर लेंगे। तो हमने एक बार में तीनों पीस को बना के रेडी कर लिया है। तो चलते हैं फिर इसे सेकेंगे। तो सेकने का तरीका है कि तवा के ऊपर थोड़ा सा तेल डालें, क्योंकि कम तेल में सेक जाता है, ज़्यादा तेल डालने की ज़रूरत नहीं है। बस अब इस तरह से एक एक पीस करके डाल देंगे और डाल के गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे, मीडियम फ्लेम में सेकेंगे। तो अब एक साइड सिक चुका है, अब इसे पलट लेते हैं और पूरा अच्छी तरह से गोल्डन होने तक सेकना है, क्योंकि जितनी अच्छी तरह से आप सेकोगे उतना ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में। तो थोड़ा-थोड़ा तेल डाल के हमने अच्छी तरह से पूरा सेक लिया है, एकदम गोल्डन कलर का हो गया है। बहुत ज़्यादा तेल हमने नहीं डाला है। तो अब इसे निकाल लेते हैं। बहुत ही सुंदर कलर आया है। तो अब ये गर्मा-गर्म नाश्ता बन के रेडी हो गया है। जिन किसी को भी खाना है वो कृपया करके आ जाएं। बहुत ही टेस्टी लगता है, बनाना भी इजी है। मैं आपको तोड़ के दिखा रही हूँ, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा लुक आया है। तो फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।